आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सॉल्यूशन पाओ। Download now.
Which type of cleavage occurs in the zygote of reptiles, birds and prototherians? पूछा गया है कि कौन सा cleavage जो है वो reptiles, बर्ड्स और prototherians में पाए जाते हैं। तो इनमें बेसिकली मेरोब्लास्टिक और डिस्कॉइडल cleavage पाए जाते हैं। मेरोब्लास्टिक यानी कि ऐसे ये लोग ऐसे ऑर्गेनिजम्स हैं जिनकी यॉर्क का जो स्ट्रक्चर है वो बहुत ज़्यादा हाई होता है, इसलिए जो cleavage है वो इक्वल नहीं हो पाता है और मेरोब्लास्टिक हो जाता है और साथ ही डिस्कॉइडल। मेरोब्लास्टिक डिस्कॉइडल का मतलब जो cleavage प्रोड्यूस होता है वो, वो एक ही साइड में होता है और बाकी सरफेस में क्या होता है तो बाकी सरफेस में यॉर्क प्रेजेंट रहते हैं और जिस साइड यॉर्क प्रेजेंट रहते हैं वहाँ पे cleavage नहीं होता है और उस पोर्शन को कहा जाता है वेजिटेटिव पोल। और जहाँ पे डिवीजन होता है और जेनरेटिव सेल्स रहते हैं उसको कहा जाता है जेनरेटिव पोल और उसी पोल में बस डिवीजन होता है और इसी वजह से इनका जो स्ट्रक्चर होता है वो मेरोब्लास्टिक और डिस्कॉइडल होता है। वहीं पे अगर हम, हम लोग ह्यूमंस का बात करते हैं तो ह्यूमन में होलोब्लास्टिक अनइक्वल होता है। होलोब्लास्टिक अनइक्वल का मतलब कि जो हमारा cleavage है उसमें यॉर्क बहुत कम रहता है, इसीलिए जो सेल होता है वो इवनली या फिर इक्वल तो नहीं होता है, साइज इक्वल नहीं होता है, लेकिन उनका जो डिवीजन होता है वो एक ही प्लेन में होता है और वो इक्वली होता है। लेकिन वो वहीं पे reptiles, बर्ड्स और prototherians में वो क्या होता है, मेरोब्लास्टिक और डिस्कॉइडल, जैसे कि यहाँ पे स्ट्रक्चर में गिवन है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।